नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अभू और आप देखे हैं हज़ी की विडियोज चानल आए नज़र आते हैं आज की कुछ महत्पुन खबरों किया उमरिया जीली की मांदूगर टाइजर रिजर्व में वन प्राणी अपराज नियंतरण में काररत बैली नामक स्वान आविस दुनिया में नहीं रही जा मार्च 2017 में जन्मी बैली वन प्राणी कंडक्चन एवं अपराज नियंतरण में मत्यपुन भूमी का निभाई है बैली अपनी कारिकाल का प्रारम वर्च 2018 में राष्टिय स्वान प्रासिचन केंद्र टेकन पूर ग्वालियर से किया एवं अपराधी पकड़ने वस्तोग खोजने हैंडलर की निर्दिशों का पालम करने आधी का प्रासिचन बैली में प्राप्त किया एवं हैंडलर राजकुमार मित्रा सहाइक हैंडलर असो प्रधान के साथ मिलकर अपनी प्रसिच्छन को और आगे बढ़ाते हैं विवर्स 2018 से बैली ने बांदोवर टाइगर रिजर्व में वन प्राणी संडक्षन में अपना युगदान देना प्रारम कर दिया था बहुत ही कम समय में इस टीम ने कुल 46 वन प्राणी अपराद के प्रकरन पकड़े जिसमें की कुल 101 अपरादियों को पकड़ा गया बैली ने 23 सौर प्रतियोगिताएं भी जीती हैं एवन दिनां 23 दिसंबर को बैली अपने इस अभूत पुर युगदान के बाद हम सब के सब्सक्राइब करने में बहुत मदद मिलती हैं यहां लिए बहुत बड़ी इच्छती हैं इससे अच्छा डॉग नहीं था प्रतियों हाग के पास कितने अभी तक हैं इसने साल्ट किया है जिसमें इसकी एकुरिशी 95 परसंट से ज्यादा रही है और सामके समय दसक बज़े इसको बहुत प्रेश बखार आए तो उमरिया लेके आए थे इलाच के अगरान दो बज़े भी नहीं बच पाई यह जो वन विभाग की डॉग हमा आए नहीं वन विभाग बल्कि दूसरे विभागों में भी जो केसों की सुल्जाने में मदद मिली है उसमें इसने काफी काम किया लगबख 66 केसों में इसका प्रयोग किया गया जिसमें से 38 आपराधिक मामलों में सक्सेस मिली पुलिस विभाग को और वन विभाग को आज पुलिस अधिक्षक मैडम के सहयोग से हमने इसका जो अंटिन राइट्स है वो उसकौम ने अच्छे से किया और विभाग के लिए काफी दुख का विशह है कि एक हमारा जो सबसे तेज तरह स्निफर डॉग था वो आज हमारे साथ नहीं है उसकी कमी हमें हमेशा रहेगी जैस तफ्तीश चल रही थी उसी दोरान जब गाड़ी का चेक किया गया उसके बाद जब वापस यह अपनी कारवाई करके लौट रहे थी तो रास्तेमिस की तब्यत बिगड़ने के उपरां इसको अस्पताल ले जाया गया अस्पताल में विधित कारवाई के बाद डॉक्टर स अब 21 तारीक को रात को डॉग अपना इस पैर कर गया यहां पर बहुत जादा फीबर आया उस वज़े से हुआ यह और सबसे बड़ी बात यह था कि जिस दिन इसका देथ हुआ उसी दिन इसने एक सुवर सिकार का केस में अपरादी भी पकड़के आई थी साम को यह अपरा और टेकनपूर में पूरे मेरे बैच में जेड़ सो डॉगों में इसने टॉप किया था और इसके बाद हर साल एमपी में फॉरेश डॉग स्कुएड टीम का एमपी में कम्टीशन होता है जो लगबग अपने हैं 22 डॉग स्कुएड है और तीन साल से लगातार यह टॉप कर था और टोटल लगबग 86 में केसों में यह गई थी और आज मैं इसका गुरू के साथ साथ मैं इसका एक पिता तुल ने भी था अपने बेटी जैसे इसको रखा मैं बस इस बात का दूख है कि आज इसका देथ हो गया